नमस्कार, मैं हूं Pawan Tyagi, राजनीतिक विश्लेषक। देखिए, कांग्रेस का ड्रामा फिर से शुरू हो गया है, गांधी परिवार का नाटकबाजी फिर से शुरू हो गई है। अभी तक हम सुन रहे थे कि प्रियंका गांधी वाड्रा कह रही हैं कि इस बार जो Rahul Gandhi ने मना किया है कि मैं पार्टी का अध्यक्ष नहीं बनूंगा, उसके बाद जो Sonia Gandhi अभी कार्यकारी अध्यक्ष बनी हुई हैं, टेम्परेरी अध्यक्ष बनी हुई हैं, अब दोबारा गांधी परिवार का कोई अध्यक्ष नहीं बनेगा, गांधी परिवार से बाहर का ही कोई अध्यक्ष चुना जाएगा। जब से ये बोला है, ये तब ऐसे समय पे भी प्रियंका ने बोला था जब अंदर से, पार्टी के अंदर से ये आवाजें उठ रही थी कि अब पार्टी में बड़े पैमाने पर बदलाव करने की आवश्यकता है, क्योंकि जो हमारे देश का युवा वर्ग है वो अब भाजपा पे ट्रांसफर हो गया है, कांग्रेस को कोई युवा पसंद नहीं करता है। युवा के नाम पर इन्होंने युवराज को आगे पेश करने की कोशिश की। Rahul Gandhi को ये बताएं कि ये हमारे देश का युवा है, ये कांग्रेस का युवराज है, और उस युवराज के नाम पर कुछ वोट मिलती जाएंगी। लेकिन अब चेहरे की झुर्रियां और सफेद बाल कितना भी कलर कर लो वो अंदर से दिखता है। चेहरे की झुर्रियों पे कितना ही मेकअप कर लो, अब वो बुढ़ापा अंदर से झलकता है। तो देश के युवा इतने बेवकूफ नहीं है कि वो ये ना देख सकें गूगल पे कि Rahul Gandhi जन्म कब हुए थे, वो पैदा कब हुए थे। उनसे जो छोटी बहन है, वो उनकी जो बहन है उसके बच्चे भी जवान हो गए, तो इनकी भी शादी हो गई होती तो टाइम पे अब तक बच्चे इनके जवान होते। ये विषय अलग है कि उनकी शादी भी कंट्रोवर्सल है कि हो गई, कोई कहता नहीं हुई, मैं उस विषय पे नहीं जा रहा हूं। मुद्दा है कांग्रेस के अध्यक्ष का, और इस अध्यक्ष को लेकर के अंदर से आवाजें उठना शुरू हुई, क्योंकि एक के बाद एक प्रदेश जब कांग्रेस लूज करती चली गई और जनाधार खोती चली गई, पूरे देश से एक आवाज उठने लगी कि अब पार्टी का कोई अध्यक्ष ऐसा हो जो गांधी परिवार से बाहर का हो, क्योंकि गांधी परिवार में अब वो दम नहीं रहा जो लोगों को आकर्षित कर सके। Rahul Gandhi बची कुची साख अपनी कांग्रेस में वो खोते जा रहे हैं जब वो देश के विरोध में कोई ना कोई बयानबाजी कर देते हैं। पिछले दिनों उन्होंने राफेल के मुद्दे को लेकर, राफेल में मोदी जी झूठ बोल रहे हैं, राफेल की डील में चोरी हुई है, ऐसे तरह के बयान दिए। इसको पता नहीं कौन स्क्रिप्ट उनकी लिखता है, लेकिन इससे उनका असर उल्टा पड़ा। देशवासी काफी गुस्से में थे, क्योंकि ऐसे समय में वो वक्तव्य दिए गए जब चीन हमारे देश में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहा था। सारा देश कोई भी चीज सहन कर सकता है, लेकिन देश के साथ गद्दारी, देश के दुश्मनों की भाषा बोलना, ये कभी भी सहन नहीं कर सकता। लेकिन Rahul Gandhi को यह बात समझ में नहीं आती। उन्होंने अभी कल ही एक और बयान दे दिया कि मोदी सरकार ने खजाने से पैसे चुराए हैं और राफेल डील के बारे में कुछ भी खोलकर नहीं बताया है। उनको समझ नहीं आ रहा कि आप जितनी भी ऐसी बातें करेंगे जो दुश्मन देशों को फायदा पहुंचाती हों, जो चीन और पाकिस्तान को फायदा पहुंचाती हों, इससे कांग्रेस की छवि खराब होती जाएगी। तो कांग्रेस की छवि खराब होती जा रही है। अब कांग्रेस में गांधी परिवार को कोई सुनता नहीं है। अब प्रियंका गांधी वाड्रा का नाम आगे लाने वाले थे, लेकिन लोगों ने वो भी देख लिया कि जनेऊधारी ब्राह्मण देखा हमने कि किस तरह से जनेऊ लगा करके और वो Rahul Gandhi कोशिश कर रहे थे ब्राह्मणों की वोट पाने के लिए, लेकिन वही लोग ये बोलते हैं कि मंदिर में तो लड़कियां छेड़ने वाले जाते हैं। यही जो है प्रियंका गांधी वाड्रा वो बड़ा बड़ा तिलक लगाकर राम नाम की दुशाला ओढ़ती है, लेकिन ये कभी-कभी वक्तव्य दे देते हैं आतंकवादियों के साथ का। इनकी माताजी को जो नींद नहीं आती है अगर कोई आतंकवादी मारा जाता है तो, वहां जो पुलिसकर्मी शहीद हुए delhi में बाटला हाउस में, उनको लेकर के कोई सहानुभूति का एक भी शब्द इन्होंने नहीं बोला। राम मंदिर बनाने के लिए बात आई तो राम मंदिर की जब बनने की नंबर आया, पूरे देश का माहौल इन्होंने समझ नहीं पाए, पूरे देश का मूड इनको समझ नहीं आया और एक भी ऐसा वक्तव्य इन्होंने नहीं दिया जिससे हिंदू समाज को ये लगे कि कांग्रेस पहले कभी भूल में थी, आज वो अपनी भूल सुधारते हुए हिंदुओं के साथ है। उसको आज भी चिंता केवल और केवल यहां अल्पसंख्यकों की वोटों की है। अभी भी वो दलगत राजनीति से ऊपर नहीं उठ पाए हैं, जातिगत राजनीति से ऊपर नहीं उठ पाए हैं। तो ये प्रियंका गांधी वाड्रा एंड गांधी परिवार पूरा, अब इसका जो जादू है वो अब लोगों पर नहीं हो रहा और इसलिए कांग्रेस के अंदर से बड़े लीडरों ने, ये पहली बार हुआ है कि कांग्रेस के नेतृत्व पर सीधे-सीधे गांधी परिवार पर सवाल उठाया है और उन्होंने कहा कि अब गांधी परिवार से कोई बाहर का व्यक्ति पार्टी की कमान को संभाले। इस बात को कहने के लिए 23 बड़े लीडरों ने ये पत्र लिखा है पार्टी के अध्यक्ष माने Sonia Gandhi को कि अब जो चुनाव हो पार्टी अध्यक्ष का वो पार्टी के बाहर का हो। इस 23 वरिष्ठ नेताओं में 5 पूर्व मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस वर्किंग कमेटी के बहुत सारे लोग हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं और ऑल india कमेटी के लोग हैं। कुछ नाम आपको बताता हूं जो आपको समझ में आएगा कि कितने सीनियर लीडर जो कांग्रेस में हैं वो भी अब कांग्रेस के नेतृत्व माने गांधी परिवार पर सवाल उठा रहे हैं। Ghulam nabi azad जो राजीव गांधी के समय से कांग्रेस में हैं और वो काफी निकट माने जाते हैं Sonia Gandhi के, उन्होंने भी वो पत्र पे साइन किए हैं। आनंद शर्मा जो केंद्रीय मंत्री रहे हैं, Kapil sibal जाने माने देश के वकील और वो कांग्रेस के प्रवक्ता भी हैं। उसी तरह मनीष तिवारी और शशि थरूर, संदीप दीक्षित, भूपेंद्र हुड्डा, ऐसे सीनियर लीडरों ने भी उस पत्र पे साइन किए हैं और उन्होंने कहा कि अब पार्टी नेतृत्व को बदलने की जरूरत है।
अब जब इतने सीनियर लीडर पार्टी के नेतृत्व पर सवाल उठा रहे हैं, इसका मतलब यह तय हो जाता है कि अब गांधी परिवार को और वो सहन नहीं करना चाहते। ये हिम्मत दिखाई है। मैं इन नेताओं के हिम्मत की दाद देता हूं कि मेरी याद नहीं पड़ती कि गांधी परिवार के विरुद्ध इंदिरा गांधी के समय में एक बार ऐसा हुआ था, लेकिन उसके बाद अब ये इन नेताओं ने हिम्मत दिखाई है कि पत्र लिखा है और पार्टी के अध्यक्ष के लिए गांधी परिवार से बाहर के किसी व्यक्ति को चुनाव की बात की है। इनका हौसला अफजाई करनी चाहिए। मैं इनको धन्यवाद देता हूं कि कम से कम देर आए दुरुस्त आए, इनको समझ में तो आया कि कांग्रेस में अगर अभी बचा कुचा कुछ आधार उसको बचाना है, पार्टी को कहीं छुटपुट एमपी एमएलए कहीं चुन के आ जाएं, ऐसा अगर इसका देश में आधार बचाना है तो पार्टी को कोई ना कोई दूसरा व्यक्ति बदलना पड़ेगा, क्योंकि गांधी परिवार तो एक, एक पार्टी नहीं है, वो परिवार की है। आप देखिए वर्किंग कमेटी जो है कांग्रेस की, उसमें वाड्रा है, रॉबर्ट वाड्रा भी उसमें सदस्य है, प्रियंका गांधी भी है, Rahul Gandhi है, और फैसला यही लोग लेते हैं। अभी भी जो चाटुकार और चापलूस हैं कांग्रेस में, वो भी अभी हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं, जिनको अभी लगता है कि अगर तुमने गांधी परिवार के विरुद्ध में कुछ एक भी शब्द कह दिया तो ऐसा ना हो कि भाई तुम्हारी जो है छुट्टी हो जाए। और इसलिए अभी टीवी डिबेट्स में कोई बैठा है ना अगर, या कहीं आप पूछिए किसी कांग्रेसी से खुलकर और मोबाइल फोन ऑन कर लीजिए रिकॉर्डिंग, तो बैक, बैक डोर में तो कहेंगे वो कि हाँ जी नेतृत्व बदलना चाहिए और अब लग रहा है कि गांधी परिवार जो है वो दूसरी दिशा में जा रहा है। और आपको बताऊं ये स्थिति क्यों पैदा हुई है, जब से गांधी परिवार का ये खुलासा हुआ है कि चीन के साथ कांग्रेस ने और ये समझौता किया है कि दोनों एक दूसरे के देश को फायदा पहुंचाने के लिए नहीं, तो दोनों एक दूसरे को राजनीतिक लाभ देने के लिए पार्टियों के, जी हां, देश के समझौते तो आपने सुने होंगे अभी तक कि दो देशों के बीच समझौता हुआ, लेकिन यह पहली बार है कि खुलासा हुआ है कि कांग्रेस और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच समझौता हुआ, जिस समझौते को करने के लिए गांधी परिवार की ही Sonia Gandhi और Rahul Gandhi चीन गए थे, वहां उन्होंने समझौता किया था। इस खुलासे के बाद देश में काफी गुस्सा था और आज भी लोग ये चाहते हैं कि ये जो खुलासा हुआ इसके बाद ये समझ में आ गया है देशवासियों को कि ये जो Rahul Gandhi हैं, जिन्होंने चीन की कंपनियों की भरमार भारत में करवा दी, उन्होंने अपनी नीतियां बदली, कानून में परिवर्तन लाए और चीन की कंपनियों को भारत में बढ़ावा देने के लिए, उनको यहां कंपनी लगाने के लिए, उनका निवेश बढ़ाने के लिए जो कांग्रेस की सरकार थी उस समय किस तरह से नियमों को ढील करा गया, नियमों में बदलाव किया गया, तो चाइना की कंपनियां भारत में भर्ती चली गई, जिससे युवाओं का रोजगार चला गया। ये बेरोजगारी का आरोप तो लगाते हैं Rahul Gandhi narendra modi पर, लेकिन जब अब खुलासा हो गया है तो गांधी परिवार ये मुंह दिखाने लायक नहीं है। ये बात और है कि कोई बेशर्म होता है तो उसको आप कितना ही गाली दीजिए, वो फिर एक बार बदतमीजी का काम करेगा ही। Rahul Gandhi इस काम में माहिर हैं कि उनको दुनिया में ये नहीं दिख रहा कि हो क्या रहा है। वो सोशल मीडिया शायद देखते ही नहीं है। अगर वो सोशल मीडिया देखते हों तो उनको पता लगेगा कि फेसबुक पे उनको कितनी गालियां इस बात के बाद से पड़ रही हैं कि चीन एक तरफ तो हमारे बॉर्डर एरिया में घुसा बैठा है, आप कह रहे हो चीन ने घुसपैठ कर दी, चीन ने घुसपैठ कर दी, चीन ने हमारी जमीन कब्जा दी। अरे भाई, वो हमारी जमीन पर नहीं, वो एलएसी पर है और ये हमारी सेना सरकार बोल रही है। आप क्या कहना चाहते थे? देश की सेना का अपमान करना चाहते हो? देश के सेना के जो जनरल हैं वो बोल रहे हैं कि हमारी कोई जमीन पर घुसपैठ नहीं हुई है, लेकिन Rahul Gandhi कहते हैं नहीं हुई है। इसका मतलब तो सेना के जनरल झूठ बोल रहे हैं। तो सेना का अपमान करने को भी नहीं चूकते हैं Rahul Gandhi, सोशल मीडिया नहीं देखते हैं। और जब इनकी आंख खुली और किसी ने बताया होगा अरे सोशल मीडिया पे आपको गालियां पड़ रही हैं, देश की सेना पर सवाल उठाना बंद करिए, सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाना बंद करिए, तो ये क्या करते हैं? ये अपने काम में बदलाव नहीं लाते कि ये गालियां देना बंद करें, अपमान दे करना बंद करें, देश की सुरक्षा के मुद्दे पर अपनी चोंच बंद रखें, ये नहीं करते। करते क्या हैं? फेसबुक पे सवाल उठा देते हैं, ट्विटर पे सवाल उठा देते हैं। वो कहते हैं जी ये जो फेसबुक है और जो व्हाट्सएप है इसमें आरएसएस के लोग भरे हुए हैं। उनको ये समझ में नहीं आता कि ये दोनों विदेशी कंपनी हैं और जिन जिनकी ये कंपनियां हैं उनका दूर दूर तक आरएसएस से कोई लेना देना नहीं है। इनको हर वो आदमी आरएसएस का दिखाई दे रहा है जो इनको आईना दिखा रहा है। तो मैं ये न्यूज कर रहा हूं, कल को कह देना जी ये भी आरएसएस का ही बैठा हुआ है। तो ठीक है, संघ की विचारधारा है मेरी, मैं संघ को पसंद करता हूं, लेकिन क्या मैं जो सवाल उठा रहा हूं ये जायज नहीं है? क्या आपने चीन से समझौता नहीं किया? क्या आपने देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ नहीं किया? क्या आपने देश की सेना को सर्जिकल स्ट्राइक जैसे मुद्दे पर सवाल उठाकर अपमानित नहीं किया? क्या आपने देश के सेना के जनरल पर सवाल नहीं उठाया? तो नहीं उठाया क्या? उठाया है। तब आपको कोई ट्रोल करता है, आपको कोई सोशल मीडिया पर अगर कोई आपको बातें तंज करता है, तब आप ये कहने लगते हो कि आरएसएस इस संचालन कर रही है फेसबुक का और व्हाट्सएप का। तो कांग्रेस समझे उनका अब युवा वृद्ध हो चुका है और इसलिए या तो कुछ युवाओं को बागडोर दें, और ये तो तय है कि कांग्रेस जब तक गांधी परिवार में किसी के, किसी बाहरी व्यक्ति को जो कि काबिल व्यक्ति हो उसको नहीं रखेगी तो बचा कुचा जो भी है वो भी खत्म हो जाएगा। लेकिन आपको मैं एडवांस न्यूज़ दे रहा हूं, कल वर्किंग कमेटी की उनकी एक वर्चुअल मीटिंग है सोशल मीडिया के माध्यम से, लेकिन आपको एडवांस न्यूज मैं बता रहा हूं जो अपने अनुभव के आधार पर कि ये कांग्रेस का एक ड्रामा है। ये Sonia गांधा, गांधी जो है इसकी स्क्रिप्ट लिखी है उन्होंने, और ये कहा होगा आप पत्र लिखना, मैं कहूंगी मैं इस्तीफा दे रही हूं, फिर सुरजेवाला आएंगे, वो कहेंगे नहीं जी ये खबर झूठी है, Sonia Gandhi इस्तीफा नहीं दे रही हैं। अपने आप ही रणजीत वो खबर चलाते हैं। उनका एक पत्रकार है रण, राजदीप सरदेसाई, कांग्रेसी है, वो खबर चला देता है कि Sonia Gandhi तो इस्तीफा देने वाली हैं कल। लेकिन फिर थोड़ी ही देर बाद रणदीप सुरजेवाला आके कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कोई खबर नहीं है, ये खबर झूठी है। भैया आप ही खबर चला रहे हो, इस्तीफा दे रही है। आपको मैं एडवांस न्यूज जो कह रहा था वो यही है कि ये इसी तरह का ड्रामा एक दो दिन करेंगे, ये Sonia Gandhi इस्तीफा देंगी, Rahul Gandhi कहेंगे मैं नहीं बनता, प्रियंका गांधी कहेंगी मैं भी नहीं बनती, लेकिन अल्टीमेटली बनाया इनमें से ही जाएगा। और मेरा अनुमान कहता है, वो मैंने पहले भी कहा, या तो प्रियंका गांधी वाड्रा को बनाया जाएगा, वो कहेंगे साहब ये तो गांधी परिवार के बाहर की है क्योंकि ये तो वाड्रा हो गई है, गांधी जी तो लगाया हुआ है ना उन्होंने, तो वो वाड्रा परिवार की, या फिर किसी ऐसे व्यक्ति को बनाया जाएगा जैसा हमने Sonia Gandhi के शासनकाल में देखा कि वो एक मनमोहन सिंह को चुन के लाए थे, जिनका काम केवल रबर स्टैंप की तरह था, जेब में हाथ दिए चुपचाप ऐसे कार्टून की तरह घूमते रहते थे, और उसके बाद उनको अगर खड़े कर दें तो गुलदस्ता थाम लेंगे, वो मुख्य प्रधानमंत्री हूं ऐसा भी कोई सोचता नहीं था, पैर छू लेंगे किसी के भी, चाहे उनसे उम्र में वो बच्चे जैसा है। तो ऐसे किसी व्यक्ति को ढूंढ के लाएंगे, दो तीन दिन ड्रामा चलेगा, उसके बाद कोई मनमोहन सिंह और लाएंगे और उसको ला करके खड़ा कर देंगे, ये है जी अध्यक्ष। फिर जैसी मैडम कहेंगी वैसा वो करेगा। तो ये नाटकबाजी ड्रामेबाजी कांग्रेस की चलती रहती है। देखते हैं इस ड्रामे का अंत कहां जाके होता है। नमस्कार।